स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों मंथली बेसिस पर अगर हम अपने पैसे को निवेश करते हैं तो फिर हम अपने टारगेट को पूरा कर पाते हैं। अगर हमारी इनकम ऑफ सोर्स कम है तो मंथली बेसिस पर हम कुछ ना कुछ पैसों की सेविंग ज़रूर करते हैं, उसे बैंक में रखते हैं या फिर अपने घर में रखते हैं। ज़रूरत पड़ने पर हम उस पैसे को खर्च कर देते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप मंथली बेसिस पर पैसे को घर में ना रखकर या फिर बैंक में ना रखकर बल्कि एक निवेश plan करते हैं कम पैसे से भी, तो आप अपने टारगेट को जल्दी और आसानी के साथ पूरा कर सकते हैं। क्योंकि फ्यूचर के आपके गोल ज़रूर हैं, चाहे से घर बनाना हो या फिर आपका कोई भी टारगेट क्यों ना हो, उसके लिए आपको एक निवेश plan करना होगा और वो भी ऐसे इंस्ट्रूमेंट में जहां पर आपको रिटर्न लगातार अच्छा मिल सके और अगर आप पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं तो उस टारगेट को भी आप पूरा कर सकें। दोस्तों अगर हम पिछले दस साल की बात करते हैं तो mutual fund plan के अंदर हमें रिटर्न काफ़ी कमाल का मिला है। यहाँ पर अगर आप पैसे को निवेश करते हैं मंथली बेसिस पर तो फिर आप अपने टारगेट को भी पूरा कर पाते हैं और यहाँ से आप एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को जल्दी भी पूरा कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप रिटर्न देखेंगे mutual fund plan का तो कंपाउंड रिटर्न आपको बहुत सारे फंड में तीस परसेंट तक मिला है। या फिर अगर आप बैंक आरडी में पैसे को डालते हैं तो फिर यहाँ पर आपको ब्याज दर सात साढ़े सात परसेंट तक मिलती है या फिर मैक्सिमम आठ परसेंट तक। लेकिन यहाँ पर आपका पैसा सेफ ज़रूर है क्योंकि ये इन्वेस्टमेंट सेफ माने जाते हैं बैंक आरडी के, यानी स्मॉल सेविंग स्कीम में पैसे को आप निवेश कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहेंगे पैसा बड़ा बनाना तो फिर आप नहीं कर पाएंगे क्योंकि यहाँ पर आपको कोई खास रिटर्न नहीं मिल पाएगा। लेकिन अगर हम mutual fund plan की बात करें तो मंथली बेसिस पर आप अपने पैसे तो निवेश कर सकते हैं। फिर आपको ये देखना होगा कि यहाँ पर आपको कितना पैसा निवेश करना है मंथली बेसिस पर और आपका टारगेट क्या है पैसे को निवेश करके एक बड़े फंड बनाने का। क्योंकि लगातार अगर हम आठ से दस साल की बात करते हैं तो mutual fund plan के अंदर हमें रिटर्न काफ़ी कमाल का मिला है। अब दोस्तों यहाँ पर अगर हमें पैसा निवेश करना है mutual fund के अंदर तो हम किस फंड में पैसे को निवेश करें। अगर आपको कम पैसा डालना है तो फिर आप अपने पैसे पर रिस्क ले सकते हैं। उसके लिए आपके पास दो सबसे बेहतरीन ऑप्शन हो सकते हैं, इसमें स्मॉल कैप फंड और मिड कैप फंड। क्योंकि दोस्तों इन दोनों कैटेगरी के फंड में हमें जो रिटर्न है वो पिछले आठ से दस साल में काफ़ी कमाल का मिला है और यहाँ पर पोर्टफोलियो स्ट्रांग होने की वजह से और मिड कैप सेक्टर के अंदर ग्रोथ अच्छी हमें मिल सकती है फ्यूचर में, उसकी वजह से भी अगर हम पैसे निवेश करते हैं तो फिर हम अपने बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। अब दोस्तों मंथली बेसिस पर हम कितना पैसा निवेश कर सकते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन हम मानते हैं कि अगर आप चार हज़ार रुपये मंथली सेविंग कर लेते हैं और इसे मंथली बेसिस पर डालते हैं और आपका टारगेट एक करोड़ रुपये बनाने का हो या फिर दो करोड़, या फिर यहाँ पर आप एक लॉन्ग टाइम पैसा निवेश करना चाहते हैं तो दोस्तों इस चार हज़ार से आप नौ करोड़ चौंतीस लाख रुपए तक फंड भी बना सकते हैं। बस इसके लिए आपको ये देखना होगा कि जिस फंड में आप पैसे को निवेश कर रहे हैं उसमें कितना रिटर्न आपको मिल रहा है या फिर यहाँ पर आपका टारगेट कितने साल पैसे को निवेश करने का है।
अगर आप शॉर्ट टाइम यानी साल दो साल के लिए पैसा निवेश कर रहे हैं तो आपको हो सकता है रिटर्न काफ़ी कम मिले, लेकिन अगर आपका टारगेट आठ से दस साल पैसे निवेश करने का है तो फिर आप एक बड़ा फंड आसानी के साथ बना सकते हैं। दोस्तों अगर हम बात करते हैं एक बेहतरीन mutual fund plan की, जहां पर आप पैसे निवेश कर सकते हैं और इसे अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं। ये फंड है PGIM India mid cap fund direct plan growth. दोस्तों मिड कैप कैटेगरी का ये एक बेहतरीन mutual fund plan है और इसका एनुअलाइज रिटर्न है 20.23%। पिछले पाँच साल से लगातार फंड ने 33.38% लास्ट थ्री ईयर में, 18.21% लास्ट वन ईयर में, 35.03% और सिक्स मंथ में फंड ने 17.14% का रिटर्न दिया है। अब दोस्तों मंथली बेसिस पर अगर हम चार हज़ार रुपये निवेश करते हैं और फंड में हमें 20% का रिटर्न मिलता है। छः साल तक अगर हम लगातार मंथली बेसिस पर पैसे डालते हैं तो कुल मिलाकर दो लाख अट्ठासी हज़ार रुपये का निवेश करके हम पाँच लाख अट्ठावन हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और इसमें दो लाख सत्तर हज़ार का रिटर्न होगा। लेकिन अगर हम बारह साल तक पैसे को डालते हैं तो पाँच लाख छिहत्तर हज़ार रुपये एस I P के थ्रू निवेश करके तेईस लाख बानवे हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे, अट्ठारह लाख सोलह हज़ार का रिटर्न होगा। और दोस्तों अगर हम पैसे को निवेश करते हैं अट्ठारह साल के लिए तो आठ लाख चौंसठ हज़ार रुपये का निवेश करके चौरासी लाख चौबीस हज़ार रुपये का फंड बना सकते हैं, पिछहत्तर लाख साठ हज़ार का रिटर्न होगा। और दोस्तों अगर हम पैसे को निवेश करते हैं चौबीस साल तक तो यहाँ पर हम ग्यारह लाख बावन हज़ार रुपये एस I P के थ्रू निवेश करके दो करोड़ बयासी लाख रुपए का फंड बनाएंगे, दो करोड़ इकहत्तर लाख रुपए का रिटर्न होगा। और दोस्तों अगर हम तीस साल तक इस पैसे को डालते हैं तो यहाँ पर हम चौदह लाख चालीस हज़ार रुपये एस I P के थ्रू निवेश करके नौ करोड़ चौंतीस लाख रुपए तक फंड बना सकते हैं, नौ करोड़ बीस लाख रुपए का इसमें रिटर्न हमें मिल सकता है। लेकिन अगर हम इस plan की कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स की बात करते हैं जो हमारे लिए जानना काफ़ी ज़रूरी है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है फंड का पोर्टफोलियो। अगर हम दोस्तों इस फंड के पोर्टफोलियो की बात करते हैं तो कुल मिलाकर 79 कंपनी है पोर्टफोलियो में जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। इसमें बेहतरीन company Dixon technology, Max health care, the Ponex mill, Timken India, Cholamandalam investment company, Uno Minda solar industry, H D F C bank, यानी कि यहाँ पर दोस्तों ये दमदार कंपनी है। इसमें एक लार्ज कैप कंपनी है एच डी एफ सी, बाकी यहाँ पर टॉप होल्डिंग में ज़्यादातर आपको मिड कैप कंपनी दिखती है। इस पोर्टफोलियो में ग्रोथ काफ़ी शानदार रही है और अभी भी दोस्तों इस फंड में हमें शानदार ग्रोथ मिल सकती है। फंड का 95% पैसा इक्विटी में और करीब 4.6% पैसे को डेट फंड में यूज किया गया है। फाइनेंस सेक्टर के अंदर 17%, automobile sector, health care, services, capital goods और अदर सेक्टर की कंपनी में पैसे को यूज किया गया है। दोस्तों अगर हम फंड की कुछ बेसिक डिटेल की बात करें तो इसमें एनएवी का प्राइस है फंड का सेवेंटी टू रुपीज सिक्सटी पैसे, यानी कि हम एसआईपी के थ्रू मंथली बेसिस पर जो भी पैसे डालते हैं और जो भी एनएवी का प्राइस होता है इसी के हिसाब से हमें यूनिट मिल जाती है। इसी पर हम प्रॉफिट या लॉस भी ट्रैक कर सकते हैं। रेटिंग थ्री है और ग्यारह हज़ार दो सौ अड़सठ करोड़ रुपए फंड का यूएम है। फंड के अंदर एसआईपी में कम से कम आप हज़ार रुपए से निवेश कर सकते हैं और बाद में इसे आप टॉपअप ऑप्शन से बढ़ा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर फंड की बात करते हैं रिस्क की, तो दोस्तों फंड का बीटा है 0.82, यानी कि एक से काफ़ी कम। अगर फंड का बीटा एक से कम होता है तो फंड के अंदर हमें कम रिस्क के साथ प्रॉफिट काफ़ी बेहतर मिल जाता है।
लेकिन अगर हम एक्सपेंस रेशियो खर्चे की बात करते हैं तो यह 0.45%, यानी कि आप जो पैसा निवेश करते हैं और जो भी एक्सपेंस रेशियो होता है ये पैसे काटकर हमें एनएवी के प्राइस से यूनिट अलॉट की जाती है। एग्जिट लोड 0.5% है, लेकिन अगर हम पैसे को निकालते हैं 90 दिन से पहले तब। लेकिन दोस्तों अगर हम लॉन्ग टाइम पैसा निवेश कर रहे हैं और हमें 1,25,000 से ज़्यादा प्रॉफिट एक साल में होता है तो हमें 12.5% का एल टी सी जी टैक्स देना होता है। विवेक शर्मा 2024 से फंड को मैनेज कर रहे हैं। जबकि दोस्तों P G I mutual fund house की बात करते हैं तो ये एमसी करीब 10-12 साल पुराना है और लगातार इस एमसी की रैंक काफ़ी बेहतर रही है। दोस्तों अगर हम mutual fund plan के अंदर मंथली बेसिस पर पैसे डालते हैं और हमारा एक बड़े फंड बनाने का टारगेट है तो यहाँ पर हम उस टारगेट को आसानी के साथ पूरा कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म के अंदर हमें थोड़े बहुत करेक्शन मिल सकते हैं, लेकिन जब हमारा टारगेट एक बड़े फंड बनाने का है तो यहाँ पर हम उस टारगेट को भी पूरा कर पाते हैं। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप ज़रूर बताइए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।